आप लोग का लगतार कमेंटार हाँ पटने विशात्रा हैं सामिल होने उनके लिए physics का sample पर आप लोग को लेकर आए या स्क्रीन पर जिसमें के आप लोग को 50 question मिलेंगे यह सब important question है में भी हो सकता है कि आप लोग को इसमें से 5 से 10 आप लोग क्या पूस्दे एक्जाम में ठीक है तो चलिए हम लोग क्या कर लेते हैं फटाफट इस test को हम लोग complete कर लेते हैं ठीक है तो आप लोग देख सकते हैं पर direction for the question mark the best option तो सबसे पहला question क्या बोल रहा है आप लोग असकिन पर ही देख सकते हैं figure के साथ दिया गया the total flux through the face of the cube with side of length a if a charge cube is placed at corner a of the cube is आप लोग को यहां देख सकते है figure जैसे प्रस्ण बोलागा है सेम यहां पर पूछ रहा है यहां पर side of the length a पूछ रहा है एका length कितना होगा तो चार ओप्सन दिये गये हैं तो आप लोग उन्हें 12 अच्छे से परह होंगा तो इसका राइट आंसर कौन सो हो जाएगा Q बट 8 epsilon not यानि कि cube का जो side होता कितना होता 8 होता इसलिए 8 epsilon not इसका सही आंसर होगा तो चलिए हम लोग क्या करते हैं आगे बढ़ते हैं आप लोग को में चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, question number 2 क्यों बरते हैं, one का आप लोग ने answer देख लिया, one का क्या answer होगा, q but it, epsilon not, इसका सही answer होगा, चलिए आगे हम लोग देखते हैं, question number 2, question number 2 क्या बोल रहा है, आप लोग देख सकते हैं, electric field lines provides information about, जो electric field lines है, वो कौन से information, कौन से सुचना क वो क्या करता है, provides कराता है, चार option दिये गए, field strength का, कि direction का, कि nature of charge का, कि इस सभी, all of the days, उपर दिये गए सभी, सही है, कि इसका सही answer कौन से होगा, तो मैं आप लोग बता दे, कि जब भी electric field lines provides information करेगा, तो वो क्या करता है, वो field का strength निकालता है, direction बताता है, nature of charge, nature का charge क्या पलस है, कि माइनस है, यह सभी क्या करता है, electric field lines provide कराता है, इसलिए इसका correct answer कौन से होगा, option D इसका सही होगा, ठीक है, चलिए हम लोग अगला देखते है, question number 3 क्या बोल रहे है, unit of electric dipole moment, unit of electric dipole moment का, ऐसा unit क्या होता है, ठीक है, इसका Newton होता है, कि कुलंब होता है, कि Friday होता है कि, दब होता है, तो वो चार option दिये गए है, चारों मेंसे इसका सही answer कौन सा होगा, तो इसका unit of electric dipole क्या होता है, डब होता है, ठीक है, D by, ठीक है दोस्तों इसका answer क्या हो जाएगा, option D, तीन का D आप लोग का सही होगा, चलिए question number हम लोग 4 क्या बोल रहे है, देखिए, what is the electric field due to informally charge infinite seat in region 3, region 3 का जो है इसका पूछ रहा, ठीक है, region 3 का क्या होगा, इसका infinite seat का, तो चार option दिये गए है, 5 बते epsilon 0, 5 बते 2 epsilon 0, 2 5 बते 4 5 epsilon 0, इसका right answer कौन सा होगा, चार का, तो चार का आप लोग का right answer मेरे ख्याल से क्या होना चाहिए, आप लोग का B होना चाहिए, option B इसका सही होगा, चलिए अगला देखते हैं, हम लोग question number 5 देखते हैं, फटा बट कर लेंगा दोस्तों, इसमें time waste नहीं किया जाएगा, पास number question क्या बोल रहा, which of the flowing is true about the electrostatic force, electrostatic force के लिए 4 option में से कौन सा सही है, तो पहला option दिया है, it is non conservative, it is always attractive, it is weaker than gravitational force it depends on nature on the medium, तो पांच का अगर answer की बात करें, इसकराइट answer कौन सो हो जाएगा, यहाँ पे, it depends on nature of the medium, यह depend करता है, कि nature का medium क्या है, ठीक है, तो उस्तों, तो option इसका D सही होगा, पांच का, चलिए अगला देखते हैं, हम लोग, six number question क्या बोल रहा है, यहाँ पे, six number तो आसा पर बताया तो ठीक है, six number बोल रहा है आप लोग को, when a charge a spare a of charge q is touched with the another identical charge a spare b of charge to q, आगे देखते हैं हम लोग, what is the net charge on the both a spare after some time, यहाँ पे आप लोग को, यहाँ पे क्या पूछ रहा है, आप लोग से, यहाँ से पूछ रहा है, net charge on the both a spare, a और b का जो a spare है, उसका net charge क्या होगा, तो आप लोग को मैं already पहले ही बताया था कि net charge के लिए formula आप लोग जानते हैं, यह already 12 पर कराये हैं, तो कोई दिक्कत होने वाली है नहीं, तो इसका क्या हो जागा right answer, आप लोग का option b हो जागा 3 q by 2 इसका answer होगा, option b इसका correct होगा, च गोस्त नमब साथ क्या बोल रहा है आप लोग को, साथ बोल रहा है, two forces of magnitude f are acting on a charge q perpendicularly, which is the resultant force on charge q, यहाँ पे भी आप लोग से resultant force on a charge q पूछ रहे हैं, बस formula आपको ध्यान रखना, formula आप लोग का, formula पे basis पे बहुत जादा प्रस्न पूछा जाता, तो इसका right answer कौन से होजा हो जाएगा, correct answer हो जाएगा, यानि कि option c इसका सही है, किसका साथ नमबर का, चलिए 8 का हम लोग देखते है, 8 क्या बोल रहा है, आप लोग को, यहाँ पे 8, figure के साथ है, आप लोग देख सकते है, which of the flowing is correct for given field lines, यहाँ पे जो field lines दिया गए है, वह कौन सा सही है, देख सकते है a से b, c, आप लोग बता है, इसका correct option कौन सा होगा, तो 8 का आप लोग का answer कौन सा होजाएगा, मेरे ख्याल से कौन सा होना चाहिए, c होना चाहिए, e a बराबर e b is greater than e c, ठीक है, तो इसका correct answer क्या हो जाएगा, c आप लोग का सही होगा, चलिए हम लोग 9 नमबर देखते है, 9 नमबर था बरा है, इसको हम लोग अच्छा से देखेंगे, 9 बोल रहा है, two charges of magnitude, 2Q plus 2Q and plus Q are located at the point A0 and 4A0, respectively, what is the electric flux due to discharge through a sphere of radius 3 with its center at the origin, इसमें भी आप लोग को सब पूछ रहा है क्या, electric fields, electric flux due to discharge through the sphere, radius 3, जो radius है, आप लोग का circle में, वहाँ पर तीन एप जो भी electric flux है, उसका मान पूछ रहा है, तो चार option दिये गए है, तो चार में सराइट अंसर आप लोग कौन सो हो जाएगा, minus 2Q by epsilon not होगा, minus 2Q by epsilon not, इसका सही option होगा, option D, इसका सही होगा, 9 का, चलिए हम लोग फटा-फट प्रक्टिस कर लेंगे 10, question 10 के अबर, what is the electric flux due to electric dipole in close inside a close asperical surface, यहाँ पर पूछ रहा है, electric dipole जब surface क्या रहेगा, close रहेगा, तो जब ही आप लोग surface close का इसी ती आए, तो आप लोग, simple सा आप लोग इसका important, आप लोग में बताया था, जब ही in close dipole asper, पूछे उसका रहाए जीरो होता है, ठीक है, यह बहुत ही important question है, 10 number, MI question, यह भी board के exam में पूछा है, और आप लोग PwC के इंट्रेंस स्टेस्टर में पूछा जा सकता है, ठीक है, तो याद रखे हैं, जब ही electric flux due to electric dipole in close रहेगा, यहाँ के close surface पूछेगा, वहाँ पी electric flux क्या रहता है, जीरो हो ज हम लोग देख सकते हैं, चार ओप्सन दिये गए हैं, चारो में से जो correct option कौन सा हो जाएगा, B होगा, ML, T to the power minus 3, A to the power minus 1, यानि कि option B इसका सही होगा, इगारा का, ठीक है, तो देख सकते है, electric dipole का dimension, आप लोग से पूछा जा सकता है, इगारा का आप लोग का कौन सा हो correct for electric field due to informally charge infinite length of wire of charge density lambda, यहाँ पे पूछ रहा है, यहाँ पे भी आप लोग की electric field due to informally charge infinite length of wire, निके length का जो wire है, वो कहा है, infinite है, मतलब unlimited है, उसका जो density दिया गया है, कितना दिया गया है, lambda दिया गया है, तो simply इसका क्या निकल जाएगा, आप लोग को, formula है, बस जो भी आप ल formula करने के लिए दिया गया है, तो उसी formula के याद रखना है, तो बारा का correct answer की बात करें, तो बारा का correct answer होजेगा, lambda बाट है, 2 pi epsilon not r, ठीक है, option A, इसका सही होगा, चलिए आगला देखते है, तेरा number question क्या बोल रहा है, तेरा number question क्यों बढ़ते है, what is the electric flux due to discharge configuration through hemisphere surface, चारों में स आप लोग का जो correct option इसका क्या होगा, हमी एस फेर surface पूछ रहा है, ठीक है, तो इसका तेरा का correct answer क्या हो जाएगा, आप लोग का, तेरा का हो जाएगा, मेरे ख्याल से होना चाहिए, Q बटे 2 pi epsilon not, option C होना चाहिए, ठीक है, तो चलिए आप लोग ही बना के comment कीज़े, या क्य सही है की गला थे, ठीक है, चौद नमा देखते हैं, question electric field lines due to single positive charge, यहाँ पर electric field lines का जो single positive charge है, उसका क्या हो जाएगा, यहाँ पर radially inwards होगा, radially outwards होगा, की covering होगा, ठीक है, तो इसका right answer क्यों सो जाएगा, चौदा का, तो चौदा का, तो चौदा का, आप लोग का right answer होगा radially outwards होगा, ठीक है, option B इसका सही होगा, जले हम लोग फटा-फट कर लेते हैं, पंदर नमा देखते हैं, पंदर क्या बोल रहा, what is the electric dipole moment of dipole of length 10 centimeter and consisting of charge 100 plus microcoulomb, तो इसका right answer क्या होगा, electric dipole moment भी पूछ रहा है, यहाँ प्या, length दे राखा 10 centimeter of consisting charge, दे राखा क्या क्या 10 to the power of minus 5 centimeter option A, इसका सही होगा, चले है आगला देखते है, solar number question थोड़ा बरा है, इसको परके देखते है, what is the correct expression for electric field due to informally charged circular ring of radius A and at a distance X from its center, center पर जो इसका electric field क्या होगा, duty informally charged रहेगा, उसका circum ring में, जिसका formula आप लोग याद रखेगा, formula क्या होता है, 16 का, इसका formula आप लोग क हो जाएगा, यह वाला, one but a four by epsilon not QX, बटे X square places A square के to the power 3 by 2, यानि कि option A, इसका सही होगा, सिर्फ formula यहाँ पर दिया गया है, और कुछ नहीं, rocket sense नहीं, इसमें, 17 दिखते हैं, 17 क्या बोल रहा है, if a positive charge particle is moving in direction of electric field, it will be क्या होगा, accelerate होगा, decelerate होगा, stop moving होगा, प्रोसेस पारा बोल होगा, तो अगर 17 की बात करें, तो यह क्या होगा, आप लोग का accelerate होगा, यानि कि यहाँ पे accelerate होकर यह क्या करेगा, depend करेगा, electric field option A, इसका सही है, 17 का, चलिए आठार नमर कोशन देखते हैं, 18 क्या है, in which direction force acts on the particle placed at origin in the given configuration, तो देख सकते हैं, यहाँ पे details दिया गया, figure म होगा, तो अठारा का अगर answer के बात करें, तो answer इसका क्या होगा, राइट होगा, ठीक है, राइट साइड होगा, दाया साइड होगा, option B, इसका सही है, चलिए हम लोग फटाक से 19 नमर देखते है, 19 क्या बोल रहा है, 19 बोल रहा है, what is the moment of charge carried by 12.5 multiply 10 to the power 8 electrons, इसका क्या होगा correct answer, तो निसका अगर answer की बात करें, तो इसका answer होगा, तो गुने 10 to the power, minus 10 कुलम, ठीक है, इसका correct answer option A होगा, इसका option A, चलिए जल्दे से मिला लेते हैं, 20 नमर question, 20 थरा बराया, तो इसको देखते हैं, a point charge Q is rotated along a circle in the electric field generated by another point charge Q, the work alone by electric field on rotating, charge in one complete revolution, तो यह important है नहीं, तो फिर भी मैं आप लोग बता देते कि इसका क्या होगा, negative होगा, पोजेटिव होगा, तो इसका सही answer की बात करें, तो यह क्या होगा, इसका answer होजागा, आप लोग का 0, ठीक है, यह important है भी नहीं, इसका answer क्या होगा, 0, option A, इसका सही है, चले, 21 नमबर देखते हैं, 21 नमबर बहुत ही, most important question है, if the flow of electric field through a closed surface is 0, electric field का अगर flow, electric flow of electric field through a closed surface, अगर closed surface है, वहाँ पे electric field का flow है, मतलब कि electric field वहाँ पे जारी है, तब उस सिस्तिति में इसका क्या होगा, option 4 दिये गया है, तो चारों में से इसका correct answer कौन से हो जाएगा, इसका सही answer क्या होगा, आप लोग का, D होगा, charge in the vectority of the surface must be क्या होता है, 0, अभी मैंने बैताया था, कि जब ही electric field through surface क्योड जाएगा, तो उसका क्या होगा, जीरो ही होता है, तो इसलिए ये भी क्या है, important question है, 21 का, चले, 22 नमबर देखते हैं, 22 नमर थ square of radius r is uniformly charged the magnitude of the electric field due to the sphere, आगे है क्या लिखा हुआ, square at a distance from its center, यानि कि इसका square electric field due to a square distance from the center से इसका value पूछ रहा है, तो क्या होगा, greater than होगा, कि less than होगा, कि 0 is less than is quality infinitive होगा, तो इसका अगर 22 का answer की बात करें, तो इसका राया तर कांसा होजागा, this decrease as a r, मतलब radius increase for r is less than is equal to r, r is less than is equal to infinitive, यानि कि option इसका c सही होगा, चले 23 नमर देखते हैं, 23 important question है, आप लोग के लिए, the magnitude of electric field e vector in the annular region of a charge cylindrical capacity क्या होगा इसका, तो 23 का अगर एंसर की बात करें, तो 23 का आप लोग कराया एंसर होगा, b is higher near the outer cylinder than near the inner cylinder, यानि का option b, ठीक है, चले option b इसका सही है, 24 देखते हैं, 24 क्या है यहाँ पर, 24 बुल रहा है आप लोग को, two charge particles each housing charge q and mass of mass m and r, d distance about from each other, if the practical particles are in equilibrium under the gravitational and electric force them, determine the ratio q by m, इतना बड़ा question आप लोग से पूछेगा, नहीं PwC, एकदम short में आप लोग से पूछेगा, चले फिर भी मैं answer इसका बताया, तो इसका answer क्या होगा, 10 to the power minus 10, इसका सही होगा, यानि का option b सही होगा, 25 देखते हैं, 25 नमर के आप लोगा, what is the magnitude of a point charge due to, which the electric field 30 cm away has the magnitude 2, तिसका सही option ये important question है, तिसका magnitude point पूछ रहा है, इसका राया आप अंसर का होगा, 25 का अंसर की बात करेंगा, तो इसका अंसर होगा, 2 गुने 10 to the power minus 11, कुलंब, कुलंब सोड़ी, 26 नमर कोश्चन, 26 भी important है, if a charge particle is projected on a rough horizontal surface with a speed V0, what is the value of dynamic coefficient, coefficient of friction, if Ke, यानि के kinetic energy of system is constant, यानि के kinetic energy से आप लोगा कोश्चन है, या भी important कोश्चन है, तो 26 का अंसर की बात करेंगा, तो 26 का करेक्टर अंसर क्या होगा, कीवी बट अमजी होगा, यानि कीवी बट अमजी होगा, य सही होगा, चले 27 देखते हैं, 27 क्या बोल रहे हैं, आपके, identify the correct statement in the flowing columns, ला correctly described the electric force that, कुलम ला से एक कोशन आप लोग बनता है, तो कुलम ला भी आप लोग अच्छे से देख लिए हैं, तो 27 का राइट अंसर कौन सो होगा, या आंसर होगा, आप लोगा, आप लोगा, बिहा theouch distance electric field due to point charges proportional to, कि इसके proportional होता है, तो आप लोग देख सकते, 1 by R, 1 by R पर पोस्टनल होता है याई कि ऑप्शन बी इसका सही इंप्टेंट को सण है अठाइस नमबर चलिए फटाक से उंटिस नमबर देखते हैं इंटिस क्या बोल रहे हैं आप लोग को यह भी इंप्टेंट नमबर इसका राइट अंसर क्या होता है यह हमेशा परपेंडिकूलर टू रहता है अगला देखते हैं तीस क्या है तीस भी इंप्टेंट है अगर हम लोग किसी गलास को हम लोग रभ करें तीस से तो वह क्या होगा चलिए अब लोग बताएं इसका अंसर तीस का अंसर कवused कॉँआ क्प्सण ए और बी दुनों करेक्ट होगी उप्सण इसका डी सई होगह ते चलिए हम लोग 31 देखते हैं 31 क्या बोल रहा है लोग को एक्टिस्ट बोल रहा वेन पर्शन कम्स हिज एर अस्टाटिक इलेक्ट्रिसिटी इस सम्टाइम्स जनेरेटेड बाई वाट प्रोसेस यह भी इंपर्टेंड कोसेशन है आप कोई भी पर्शन अगा कंगी से हेर अपना करता है तो उसमें क्या होता है कि एलेक्ट्रि इलेक्ट्रोंस ठीक है तो समझ लिए होंगा ओप्शन भी इसका सही है का 32 का 32 देखते हैं 32 भी कि आप लोग के इंपर्टेंट है यहाँ पर पूछ रहा है आप लोग को नमबर ओफ इलेक्ट्रोंस पर्जेंट इन माइनस वन कुलंब ओफ चार्ज यानि कि यहाँ पर इले इसका चले फटाक से 33 देखते हैं 33 क्या बोल रहा है आप लोग को तो इसका राइटर सर के बात करें तो 33 का प्रोक राइटर सर अप्सटन भी 4.5 गूने 10 डिपार मैनस 3 न्यूटन अगला देखते हम लोग 34 नमर कोसां देखते हैं 34 इंप्टेंट है 2.0 charge of 3 microcoulomb plus 4 microcoulomb repel each other with a force of 10 newton if each given an additional charge minus 6 microcoulomb the new force किया होगा यहां से नया force पूछा जा रहा है सारा कुछ आप लोग को charge दे रखा है इसका नया force किया होगा तो इसका नया force के बात करेंगे हम लोग 34 का अगर एंसर की बात करें इसका आंसर होगा 7.5 newton यानि कि option D इसका correct होगा चले 35 लेखते हैं 35 भी आप लोग के लिए important question है which of the following statement is true about the electrical force electrical force के लिए कौन सा statement सही है चार ओप्शन दिये गए है तो 35 का आप लोग का correct answer कौन सा हो जाएगा यह option ही सही होगा electrical force are produced by electrical charge option A best statement है यह सही है अगला देखते हैं हम लोग 36 नमबर question important है नहीं तो क्या करते हैं इसको हम लोग skip कर देते हैं ठीक है तो 36 करके answer की बात करें तो answer इसका क्या हो जाएगा 2.5 गुने 10 to the power minus 3 Newton चले 37 नमबर क्या है आप लोग के लिए important electric field at a point is एक electric field point पे क्या होता है option 37 के चार option दिये है तो 37 का क्या हो जाएगा sorry 37 का आप लोग अड़ी होगा बोथ a और b q क्या क्या लिखा हुआ continuous if there is no charge at a point b है discontinuous if there is a charge at a point ठीक है यह दोनों statement क्या है सही है इसलिए इसका right answer क्या हो जाएगा option d इसका सही है चले 38 भी आपके लिए बहुत ही important है if the charge on object is doubled then electric field becomes क्या होगा half होगा कि double होगा कि unchanged होगा कि twice होगा तो इसका answer के बात करें तो यह क्या होता है double होता है यानि कि option b इसका 100% सही होगा चले बात करेंगे अब हम लोग 39 39 क्या बोल रहा है यह भी 39 important है नहीं 40 देखते है 40 आपके लिए बहुत ही most important question है electric potential is electric potential क्या होता है scholar होटा है बेक्टर होगा टेंसर होता है कि both a and b and c सब करेक्ट है तो 40 का अगर answer के बात करें तो 40 का आप लोग क्या होता है scholar होता है option यह इसका सही electric क्या होता है scholar होता है चले हम लोग देखते हैं अगला 41 41 भी आपके लिए बहुत ही important है potential due to point charge q at infinite distance यहां पर potential due to point charge q at infinite charge रहेगा तूसर स्तितिम इसका सही answer क्या होगा आप लोग का तो 41 का आप लोग right answer क्या होता है आप लोग इस तरह कि जब भी आप लोग मिले तो चुप चाप 0 लगा कर निकल लेना यहां पर लोग इसका क्या होगा सही होगा जीरो होता है चलिए आगला आप देखते हैं हम लोग 41 42 देखते हैं 42 भी आप लोग के important है नहीं तो चलिए 43 आप लोग के लिए बहुत ही most important question है इसका राइट अंसर आप लोग क्या होगा constant होता है यानि कि नहीं चेंज होगा न कुछ रहेगा चुप चाप लोग अस्थाई रहेगा option B 43 का है चलिए आप लोग देख सकते हैं यहां पर अगला देखते हैं हम लोग 45 आप लोग के लिए important question है तो find electric field between two metal plates 3 mm apart connected to 18 volt battery यहां से आप लोग के electric field पुछा जा रहा 2 metals जिसका mm कितना है 3 mm का है वो भी connected है कितना volt battery से तो 18 volts तो इस कराया टांसर आप लोग कौनसर जागा 45 का तो 45 का आप लोग कराया टांसर हो जागा मेरे ख्याल से क्या होना चाहिए 6 गुने 10 to the power 3 volt प्रती मीटर होना चाहिए option यह इसका सही होगा ठीक है चलिए 46 देखते है 46 भी आपके लिए बहुत ही most important question if potential energy between two charges positive the electrostatic force क्या होगा यहाँ पे पूछ रहा है अगर दो energy charge क्या है positive है ठीक है potential energy तो इसका क्या होगा electrostatic force क्या होगा attractive होगा कि repulsive होगा कि repulsive होगा कि attractive होगा दोनों होगा कि इन में से कोई नहीं होगा तो चारों में इसका राइटनसर क्या होगा 46 का तो क्या होगा यह repulsive होगा ठीक है option B इसका correct होगा चलिए देखते हैं हम लोग 47 47 बताओ 47 भी आपके लिए important current passes between two points when there is जब दो दो points के बिच current pass होता है तब क्या होता है वहाँ पे तो चार option दिए गये हैं तो 47 का राइटनसर आप लोग कांसा होगा option यह होगा potential difference between two points वहाँ पे क्या होता है potential difference हो जाता है option यह इसका सही हो जाएगा चलिए 48 48 भी आपके लिए किया है बहुत ही important है if the charge on the capacitor is doubled electric field inside it will be become क्या होगा अगर हम लोग capacitor के charger को क्या कर सकते हैं double कर सकते हैं दूगना करेंगे तो उसका electric field inside क्या होगा half होगा कि four times होगा कि double होगा तिसका आप लोग correct answer बताओ और 48 का क्या होगा और 48 का क्या होगा double होगा जब हम लोग capacitor को double करेंगे तो उसका electric field inside भी क्या होगा डबल होगा यानि कि दूगना होगा option C इसका सही होगा चलिए 49 देखते हैं हम लोग second last question देखते हैं 49 भी आपके उतरा important नहीं है फिर ही आप लोग देख लिजेगा इफ four capacitors of capacitors of capacitors 10 microfarad each are connected in series which is the effective capacitors 10 तो इसका राइट अंसर को जाएगा 49 का 49 का आप लोग राइट अंसर होगा मेरे ख्याल से 2.5 microfarad है चलो बताओ 50 बहुत ही most important question है 50 का अंसर करो जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताना 50 का राइट अंसर कौनसर हो जाएगा ठीक है तो मैं आप लोग को बताया तो मैं अंसर किया which of the flowing is potential difference dimensional formula potential difference का dimensional formula क्या होता है तो 50 का अंसर की बात करें तो B होगा आप लोग का correct answer तो बताना आप लोग का यह session कैसा रहा तो चलिए आप लोग से मिलते हैं से अपडेट के साथ next day